तो दोस्तों इस Speed Test के लिए मैंने दोनों ही डिवाइस पर N22 Benchmark का एप्लिकेशन रन किया है उनको इस course को compare किया है इसके लावा कुछ manual एप्लिकेशन भी लॉंच करके देखे हैं कि कौन सा एप्लिकेशन के इस डिवाइस पर पहले लोड होता है आपको मिलता है इसके अलावा स्क्रोलिंग मगहरा तो इन सारी चीज़ों को मैंने यहां पर एक्स्प्लिकेशन की बात करें तो इसके बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं सीपी यू स्कोर्स की तो इस कंडिशन में यहां रेट का स्कोर है बहतर है यह एक वीडी जो दोनों ही डिवाइसस के यू आई वाले पार्ट में रिकॉर्ड किया गया है अब यहां पर अगर इस स्कूलिंग की बात करें तो दोनों ही डिवाइसस पर काफी स्मूध तरीके से स्कूलिंग होती है कोई lag या frame drop यहां पर देखने को नहीं मिलता और इसके अलाबा कुछ applications भी मैंने यहां पर दोनों ही डिवाइसस पर manually launch करके देखे हैं कुछ applications Vivo Y100 पर जल्दी load होते हैं कुछ होते हैं 823 5G पर जल्दी load तो कुछ मिली जुली performance यहां देखने को मिली है cable scores के आदर पर हम यह नहीं कह सकते हैं कि 823 5G पूरी तरह से Y100 को common use में beat करता हैं जैसे कि यह एक reboot test है जा मेरे दोनों ही devices को same time पर reboot किया तो Vivo Y100 जल्दी reboot हो गया या जल्दी restart हो गया as compared to 823 5G तो common use में दोनों ही devices काफी कमाल के हैं कोई issue आपको देखने को नहीं मिलेगा दोनों में से कोई भी device आपको common use में निराश नहीं करेगा और इसके लिए यहां confuse होने की कोई जरूरत नहीं है अब बात करते हैं GPU scores की यानि की gaming performance की तो इसके लिए Y100 का score है 132895 823 5G का score है 99681 अब यहां पर Y100 का score जादा है 823 5G से लेकिन अगर इस वीडियो को देखें जो दोनों ही devices के GPU वाले पार्ट में record किया गया है तो आप इसे एक high end graphics का game मान सकते हो और दोनों ही devices पर यहां lag देखने को मिलता है यानि कि अगर scores को अगर एक तरफ रखें और practically बात करें तो दोनों ही devices पर आप medium graphics तक के games बिना किसी issue बिना किसी lag के play कर सकते हो वहां आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी high graphics gaming में आपको दोनों ही devices पर issue या फिर फ्रेमडोब देखने को मिल सकता है overall gaming में भी यहां कोई difference नहीं है दोनों ही devices लगवक सेम ही perform करते है अब बात करते हैं memory scores की यानि कि RAM and ROM scores की तो Y100 का score है 91266 A235G का score है 68496 यहां भी Y100 का score जादा है A235G जे लेकिन अगर scores को expand करने तो RAM management में दोनों का score सेम है यानि कि multitasking में आपको को issue देखने को नहीं मिलेगा दोनों ही devices पर आप पड़े अच्छे level की multitasking कर सकते हो Y100 की read and write speed A235G से जादा है यानि कि अगर आप copy paste करते हो तो उस condition में Y100 आपको बहतर performance देदेगा as compared to A235G तो दोस्तो यही था मेरा A235G और Y100 के वीच एक speed test अब यहाँ पर confused होने की ज़रूरत नहीं है अगर hardware की वजए से आप इतनों ही devices में confused हो तो दोनों ही devices पर लगक सीहमी performance देखने को मिलती है common use के लिए भी, gaming के लिए भी और multitasking के लिए भी N22 benchmark के scores मैंने देखा दी जो practical ही चीज़ें थी वो मैंने आपको यहाँ करके देखा दी आपके सोस्तियों दोनों ही devices के वारे प्लीज कमेंट सेक्सेन बताना ना भूलन तो दोस्तों मुझे वीडियो आपको पसंद आया होका तो प्लीज वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, मेरा नाम है धर्मेश, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तके लिए गुडबाई, आपका दिन शोग हो